हेलो फ्रेंड, कैसे हैं? I hope आप अच्छे होंगे। तो हमेशा की तरह एक कंटेंट मैं और लेकर के आ रहा हूँ गाइस। तो आप जानते हैं कि मोबाइल फील्ड में, मोबाइल रिपेयरिंग के फील्ड में जब से ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाला है नेटवर्क ही होता है, जो कि एक ऐसा सेक्शन है जो कि बहुत कन्फ्यूज़न भरा वाला सेक्शन होता है, जिसमें काफ़ी सारी दिक्कतें होती है गाइस। तो मैं ऐसे ही आपको वीडियो एंडलेस लेकर के आता रहता हूँ। ऐसा नहीं कि गाइस आप यहाँ से जंपर उठाओ, वहाँ से जंपर मार दो और ये सारा कुछ मैं नहीं, आपको परफेक्ट वे से कि कौन सी सप्लाई कहाँ से आ रही है, अगर ये काम नहीं कर रहा तो क्या काम करना, वो नहीं हो रहा तो ये नहीं हो रहा, ये सारा कुछ मैं एक्सप्लेन करता हूँ गाइस। तो ऐसे ही हमारे पास आज जे सेवन का ही मैंने एंडलेस सोल्यूशन लेकर के आया है नेटवर्क सेक्शन से रिलेटेड, noservice से related guys. No service no service फिर से माइंड करिए, noservice से रिलेटेड। तो noservice के लिए अगर आप हार्डवेयर सोल्यूशन है गाइस, तो जाहिर सी बात है आप हार्डवेयर सोल्यूशन में जाते हैं और आप देखते हैं कि हमारा जे सेवन का बोर्ड हुआ और आप इससे देख सकते हैं, पर इसमें आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला है कि आप इसमें क्या चेक करने वाले हैं। यहाँ पे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है गाइस। जैसे कि आप बात करें कि यहाँ पे क्या कर सकते हैं, वोल्टेज चेक कर सकते हैं, एक सप्लाई खींची गई है, बाकी आप यहाँ से नॉलेज कर सकते हैं, पर पूरा नॉलेज यहाँ पे नहीं है गाइस, एक्सप्लेन के साथ नहीं है, जिसमें आप इसको देख कर भी नेटवर्क को जल्दी नहीं बना सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे आपके लिए एकदम हेल्पफुल करने वाला हूँ बहुत इसी तरीके से। आप वीडियो को लास्ट एंड तक देखिएगा, आपको मैं गारंटी देता हूं कि अगर आप वीडियो देखते हैं तो आपको लास्ट एंड तक आपको जे सेवन जो फ़ोन है उसका नेटवर्क आप हंड्रेड परसेंट noservice आप बना लेंगे गाइस। तो चलिए मैंने यहाँ पे आपके लिए एक पीडीएफ बना करके लेके आया गाइस। जैसे कि मैं आपको बता दूं, मैं यहाँ पे आपके लिए ये एक सीट बना करके लेकर के आया हूँ, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ तो ये देख सकते हैं J seven no service solution. तो गाइस इसीलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं यहाँ पे आपको इसके ये भी समझाऊंगा कि यहाँ पे क्या है, बोर्ड भी है हमारे पास, क्योंकि मैं अगर उस बोर्ड में दिखाऊं तो शायद इतनी क्लियरिफिकेशन ना आए, तो मैं भी एक्सप्लेन करने वाला हूँ सारा कुछ गाइस यहाँ पे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप वीडियो देखते हैं तो आप इसको जरूर J seven no service solution आप बना सकते हैं गाइस। नेटवर्क सेक्शन बहुत होता है, बाकी आप कमेंट करेंगे, मैं हर एक वीडियो लेकर के आ रहा हूँ हार्डवेयर सॉफ्टवेयर एमएमसी से रिलेटेड। तो अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा ले, जिससे हमारे नए Notification आपको मिलते रहेंगे गाइस। तो चलिए मैं बता दूं आपको सबसे पहले गाइस कि सैमसंग का J seven no service solution है। तो सबसे पहले अगर आपके पास noservice का प्रॉब्लम आता है गाइस, तो सबसे पहले आपको जो चेक करना है वो उसका बेसबैंड चेक करना है कि बेसबैंड ओके है कि नहीं। अगर बेसबैंड ओके है, सीपी ओके है कि नहीं, क्योंकि सीपी में बेसबैंड होता है तो सीपी आप देखेंगे कि ओके है कि नहीं। अगर बेसबैंड ओके है तो आपको इसका आरएफ जो केबल होता है, आरएफ केबल को चेक कर लेना है गाइस कि आरएफ केबल हमारा सही है कि नहीं, कटा है कि नहीं, कनेक्शन हमारी ब्रेक तो नहीं हुई है। चलिए अगर आपने बेसबैंड और आरएफ केबल को चेक कर लिया है तो उसके बाद आपको गाइस वोल्टेज चेक करने हैं आरएफ आईसी के पास। तो ये मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बता रहा हूँ कि आपको गाइस यहाँ पे चेक करने हैं वोल्टेजेस। यहाँ पे सात कैपेसिटर मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। अगर ये मेरा आपको बनाया हुआ अच्छा लगता है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा गाइस कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे गाइस, यहाँ पे सात कैपेसिटर को आपको चेक करना है। तीन चार कैपेसिटर पे आपको 1.2, 1.2, 1.2 वोल्टेज चेक करना है। उसके बाद आपको 1.8, 1.8, 1.8 वोल्टेज को चेक करना है आरएफआईसी के पास। और ये कहाँ पे लगे हैं मैं आपको भी दिखा देता हूँ गाइस। तो चलिए देखते हैं। ये हमारी आरएफआईसी लगी हुई नहीं, ये हमारा नेटवर्क सेक्शन है। जैसा कि आप देखोगे जे सेवन का बोर्ड, तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा नेटवर्क सेक्शन है गाइस। तो ये सात कैपेसिटर one two three four five six seven, ये सात कैपेसिटर मैंने यहाँ पे लिख भी दिया है, यहाँ पे अपना ड्रॉ भी कर दिया है कि 1.2, 1.2, 1.2, 1.8, 1.8, 1.8 और यहाँ पे 1.2, इन सात कैपेसिटर पे हमारे वोल्टेजेस आने चाहिए गाइस। अगर नहीं आ रहा है तो आपको पावर आईसी पे काम करना पड़ेगा। अगर आ रहा है गाइस तो मैं यहाँ पे बता दूं, स्टेप बाय स्टेप देखते हैं, नेक्स्ट स्टेप देखते हैं कि वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं। तो ये हमारा है आरएफआईसी है, आरएफआईसी के पास हमें ये इतने वोल्टेज मिलने चाहिए। नहीं आ रहे तो भी हमारा यहाँ पे noservice का प्रॉब्लम होता है गाइस। अगर आपने वोल्टेज चेक कर लिया गाइस, अगर आप वोल्टेज देख रहे हो कि सही है, अगर वोल्टेज नहीं आ रहा है तो सीधा पावर आईसी पे काम करेंगे। अगर वोल्टेज आ रहा है फिर भी हमारा noservice का प्रॉब्लम है तो फिर आपको गाइस आरएफआईसी को चेंज करना है गाइस। आरएफआईसी को आपको चेंज करना है गाइस। जैसा कि मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारी आरएफआईसी है। अगर ये वोल्टेजेस आ रहे हैं गाइस तो आपको सीधा और सीधा क्या करना है, आरएफआईसी को चेंज करना है गाइस। आपका noservice का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। फिर उसके बाद भी आपने आरएफआईसी चेंज कर दिया, अगर नहीं हुआ तो उसके बाद आपको चेंज करना है वीसीयू। तो ये वीसीयू मैं आपको बता देता हूँ कि वीसीयू आपके फ़ोन में लगा कहाँ पे है। तो ये देख सकते हैं गाइस, ऊपर यहाँ पे वीसीयू लगा है, 26 मेगा हर्ट्ज का यहाँ पे ये वीसीयू लगा हुआ है गाइस। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश करूँ, अगर आपने सबसे पहले क्या करना है, मैं फिर से एक बार हाईलाइट कर दे रहा हूँ फटाक से। आपको बेसबैंड चेक करना है। बेसबैंड चेक करने के बाद आप इन कैपेसिटर पे जिसपे मैंने मार्क किया हुआ है, इन कैपेसिटर पे आपको 1.8 और 1.2 वोल्टेज चेक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना बेस आरएफआईसी को चेंज करना है। इतना करने के बाद भी नहीं होता है तो आपको यहाँ पे ये जो क्रिस्टल आईसी है, वीसीयू हो, इसको आपको चेंज करना है गाइस। 26 मेगा हर्ट्ज का होना चाहिए। ये बेसिकली मैंने आपको यहाँ पे जो डिटेल दी है ये इस नॉलेज से, क्योंकि नहीं आप यहाँ से जंपर उठाओ यहाँ मार दो, वहाँ से जंपर उठाओ ये मार दो, ये वाला नॉलेज मैं नहीं देता हूँ गाइस। ये मैं एंडलेस सोल्यूशन दे रहा हूँ जिससे आप आपका network problem है। जरूरी नहीं कि आपका एक कैपेसिटर यहाँ से प्रॉब्लम हो, यहाँ से हो, ये जंपर मार दो, नहीं गाइस। ये हमारा जो है एंडलेस सोल्यूशन है गाइस, क्योंकि आपको अगर हार्डवेयर सोल्यूशन पढ़ने में दिक्कत आती है तो ये आपको वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है गाइस। तो अगर इतना करने के बाद भी नहीं होता है, आपने ये कर लिया, ये कर लिया, ये चेक कर लिया, उसके बाद भी नहीं होता है, तो आपको गाइस सीपीयू को रिवॉल्व करना होगा। ये आपका एंडलेस सोल्यूशन है। आप सीपीयू रिवॉल्व करोगे, आपका 110% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये हेल्पफुल लगी है गाइस तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे ही हमारे चैनल बने रहें और मिलते रहें, ऐसे ही हम हार्डवेयर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड वीडियो लेकर आते रहेंगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो।